दोस्तों, चाहे आप एक मकान मालिक हैं, एक फ्रेशर सिविल इंजीनियर हैं, चाहे आप एक ठेकेदार हैं, मिस्त्री हैं, इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से निकाल लेंगे कि आ, अगर आप एक कमरे में प्लास्टर कराते हैं तो उस टोटल एरिया में मतलब टोटल आपका जैसे एक कमरे में दीवार हो गई, छत हो गई, सब कुछ प्लास्टर करने में टोटल आपका उसमें कितना सीमेंट लगेगा, कितना उसमें आपका बालू यानी जो सैंड होता है वो लगेगा, labour खर्चा कितना आएगा, टोटल मतलब आपका कितना एरिया बनेगा और टोटल प्लास्टर का आपका कितना खर्चा होगा। तो अगर कंप्लीट आप ये वीडियो देख लीजिएगा तो आपका कितना भी एरिया हो, चाहे एक कमरा हो या दो कमरा हो या पूरा घर का प्लास्टर का एरिया हो, आसानी से आप अपने घर में कितना आपका प्लास्टर में खर्चा होने वाला है, कितना सीमेंट, कितना सैंड, कितना labour, सब कुछ निकाल लेंगे। तो वीडियो आपको बस काम क्या करना है कि पूरा देखना है। और दोस्तों, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या है कि एक हमने रूम ले लिया है। ये आप जो रूम देख रहे हैं ये दस फीट, ये दस बाई दस का रूम है, आप देख सकते हैं। और इसमें एक दरवाज़ा है तीन फीट बाई सात फीट का और एक यहाँ पे खिड़की दिया गया है पाँच फीट बाई चार फीट का, ठीक है। तो इसमें क्या है, हमारा चार दीवार आ रहा है, एक ये दीवार हो गई, एक ये दीवार हो गई, फिर एक ये सामने की दीवार हो गई, एक ये दीवार हो गई। तो ये दस बाई दस का रूम है। तो यानी कि आप देखिए एक दीवार, दो दीवार, तीन दीवार, चार दीवार, तो चारों दीवार हमने यहाँ पे लिख दिया है दस दस फीट का। चालीस फीट हमारी ये दीवार हो गई टोटल उसकी लंबाई। और दीवार की हमारे रूम की हाइट कितनी है, दस फीट है। ये वॉल हाइट आप देख रहे हैं दीवार की। तो चालीस इंटू दस आप कीजिए तो चार सौ स्क्वायर फीट आपका टोटल ये दीवार का प्लास्टर होना है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि दरवाज़ा है और खिड़की है, इसको हमें घटाना पड़ेगा क्योंकि ये सामने वाले दीवार में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आप देखिए पाँच बाई चार का हमारा क्या खिड़की था, तो बीस स्क्वायर फीट वो हो गया। दरवाज़ा हमारा सात बाई तीन का था, यानी इक्कीस स्क्वायर फीट ये हो गया। तो दोनों आप जोड़ेंगे तो आपका इकतालीस स्क्वायर फीट ये एरिया हो गया जिसमें आपका प्लास्टर नहीं होगा, ठीक है। तो अब हमारा टोटल एरिया कितना आया था दीवार का, चार सौ स्क्वायर फीट। तो चार सौ स्क्वायर फीट में से इकतालीस स्क्वायर फीट जो ये दरवाज़ा खिड़की का था वो आप माइनस कर दीजिए, तो तीन सौ उनसठ स्क्वायर फीट आपका दीवार का यानी वॉल्स एरिया जो है इसमें आपका प्लास्टर होना है, ठीक है। तो ये चीज़ हम देख लिए। अब क्या है, ये जो रूम था इसमें छत जो है दस बाई दस का हमारा छत है, तो छत में भी प्लास्टर हो रहा है। तो यहाँ दस बाई दस हम कर देंगे तो यानी सौ स्क्वायर फीट जो हमारा सीलिंग एरिया है उसमें भी प्लास्टर हो रहा है। तो तीन सौ उनसठ और प्लस सौ दोनों को आप जोड़ देंगे तो चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट इस कमरे में आपका टोटल प्लास्टर होना है, ठीक है। तो कितना, चार सौ उनसठ square feet, सौ स्क्वायर फीट सीलिंग का एरिया हो गया, तीन सौ उनसठ स्क्वायर फीट आपका ये दीवार का निकला था। अब जो मैं आपको यहाँ बताता हूँ ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा याद रखना है, यही चीज़ आपको समझना है। थंब रूल के हिसाब से, थंब रूल क्या होता है, जैसे हम काम कराते हैं, बहुत सारे साइटों पे काम होता है, तो एक मतलब आइडिया हो जाता है, लोगों को अंदाज़ा हो जाता है कि अगर हम सौ स्क्वायर फीट प्लास्टर करते हैं अपने दीवार की या छत की, और सौ स्क्वायर फीट जो प्लास्टर हम करते हैं कितना, बारह एम एम मोटा, ठीक है। जनरली जो प्लास्टर होता है बारह एम एम थिकनेस का ही होता है, तो बारह एम एम मोटा हम प्लास्टर करते हैं और मसाले का रेशियो कितना रखते हैं, एक रेशियो चार का, यानी एक सीमेंट तो उसमें चार सैंड डालेंगे। तो एक रेशियो चार का जब हम मसाला बनाएंगे और बारह एम एम थिकनेस मोटाई का प्लास्टर करेंगे तो सौ स्क्वायर फीट में हमारा सीमेंट कितना लग जाता है, एक बैग। ये चीज़ आपको बस याद रखना पड़ेगा। और बालू कितना लग जाता है जो रिवर सैंड होता है, छः क्यूबिक फीट। सौ स्क्वायर फीट प्लास्टर करने में आपको ये चीज़ याद रखना पड़ेगा कि सीमेंट हमारा एक बैग लगता है और छः क्यूबिक फीट हमारा बालू में हमारा सौ स्क्वायर फीट बारह एम एम का प्लास्टर हो जाता है, चाहे आप दीवार पे कीजिए, सीलिंग पे कीजिए, छत पे कीजिए। तो ठीक है, अब सीमेंट हम निकाल लेते हैं। जब हमें ये वैल्यू मिल गया तो अब सीमेंट हम आसानी से निकाल लेंगे। तो टोटल हमारा कितना था, छत और हमारा जो दीवार है चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट में प्लास्टर होना था। तो चार सौ उनसठ डिवाइड बाई सौ, ये सौ डिवाइड बाई सौ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अब हमें यहाँ मालूम चल गया है कि सौ स्क्वायर फीट में हमारा कितना एक बैग लगता है। तो हम पहले क्या करेंगे, इसको इससे तोड़ लेंगे। तो चार सौ उनसठ डिवाइड बाई सौ कीजिएगा तो फोर पॉइंट फाइव नाइन ये आपका आ गया क्या टोटल बैग सौ से, यानी इसमें एक बैग लग रहा था। तो ऐसे ही आप करेंगे तो आप देख लीजिए फोर पॉइंट फाइव नाइन आपका आ गया, यानी लगभग आपका साढ़े चार बैग तो कोई देगा नहीं, तो यहाँ पे पाँच बैग आपको सीमेंट लेना पड़ेगा। तो एक बैग की मार्केट की अभी कीमत कितना है, चार सौ रुपया। नॉर्मल पीपीसी आप सीमेंट लेते हैं, अल्ट्राटेक का, बिरला सम्राट का, जेके लक्ष्मी का, कोई सा भी पीपीसी सीमेंट से आप जो प्लास्टर कराते हैं अंदर का, तो चार सौ रुपये का लगभग आपको मिल जाता है। तो पाँच बैग लग रहा था, तो पाँच इंटू चार सौ आप करेंगे तो दो हज़ार रुपये का आपका सीमेंट हो गया। फिर उसके बाद आता है क्या, बालू। अब बालू आपको मालूम है कि सौ स्क्वायर फीट में छः क्यूबिक फीट हमारा लगता है। तो सिंपल वही चीज़ करेंगे, टोटल हमारा एरिया था चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट आप जो देख रहे हैं, और डिवाइड बाई सौ कर दीजिए तो फोर पॉइंट फाइव नाइन आ गया टोटल हमारा। और फोर पॉइंट फाइव नाइन आ गया इंटू हमारा एक सौ स्क्वायर फीट में हो रहा था कितना, छः क्यूबिक फीट, तो हमारा टोटल आ गया four point five nine into six cubic feet कर दीजिए, लगभग साढ़े सत्ताईस क्यूबिक फीट हमारा यहाँ पे बालू लग रहा है ये टोटल एरिया में चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट स्क्वायर फीट में। तो लगभग हमारा अट्ठाईस क्यूबिक फीट बालू यहाँ पे आ गया। तो हमारा बालू का जो रेट है अभी मार्केट में कितना, साठ रुपया क्यूबिक फीट है, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठाईस क्यूबिक फीट लग रहा था, साठ रुपये आपको मिल रहा है, तो सोलह सौ अस्सी रुपये का आपका यहाँ पे बालू लग जाएगा चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट एरिया में प्लास्टर करने में। अब उसके बाद इस कमरे में जो टोटल हमारा टोटल जो एरिया आया था, जो ये रूम था हमारा दस बाई दस का, तो इसमें हमारा दरवाज़ा खिड़की घटाने के बाद टोटल कितना चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट आया था। तो हमारा अब labour जो है यहाँ पे पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट हमारा यहाँ प्लास्टर करने का ले रहा है, पंद्रह रुपया। तो चार सौ उनसठ इंटू आप पंद्रह कर दीजिए तो छः हज़ार आठ सौ पचासी रुपया हमारा labour ले लेगा टोटल इस इतने एरिया में प्लास्टर करने का। तो यहाँ पे क्या हो गया कि हम वो लिख लिए। अब उसके बाद टोटल हमारा जो कॉस्ट है वो कितना आ जाएगा, तो सीमेंट का हमारा जैसे आपने देखा यहाँ पे सीमेंट का हमारा दो हज़ार रुपया लग रहा था, बालू का सोलह सौ अस्सी रुपया लग रहा था, वो चीज़ हमने लिख लिया है। दो हज़ार सीमेंट का, बालू का सोलह सौ अस्सी रुपया, labour का हमारा छः हज़ार आठ सौ पचासी रुपया। टोटल करेंगे तो दस हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया आपका कितना दस बाई दस के कमरे में प्लास्टर करने में लग जाएगा, जिसमें चार दीवार हो गई, दरवाज़ा खिड़की आप माइनस कर दीजिए, डोर और विंडो, फिर उसके बाद यहाँ पे स्लैब का यानी कि सीलिंग का प्लास्टर भी हो गया। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो दस हज़ार पाँच सौ पैंसठ डिवाइड बाई आप चार सौ उनसठ स्क्वायर फीट, तो ये आ जाएगा लगभग तेईस पॉइंट जीरो एन, यानी कि ट्वेंटी थ्री रुपया स्क्वायर फीट ये प्लास्टर आपको पड़ गया। कितना? material plus labour के साथ।